नमस्कार दोस्तों, मैं हूं TEJENDRA BHARDWAJ और आज मैं आपके सामने लेकर आया हूं राजस्थान सीधी भर्ती परीक्षा Rsmssb 2020 JEN और उसका मैकेनिकल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा होल्डर्स विद्यार्थियों के लिए जो एग्ज़ाम आयोजित किया गया था 13 दिसंबर 2020 को द्वितीय पारी में, उसमें कुल प्रश्नों की संख्या 120 और समय 2 घंटे का था, जिसमें पूर्णांक 120 था और नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, क्योंकि ना तो नोटिफिकेशन में और ना ही पेपर में कहीं मेंशन था कि नेगेटिव मार्किंग होगी। और इसमें 120 प्रश्नों में 40 प्रश्न जो थे वो राजस्थान जीके के थे और 80 प्रश्न वो थे टेक्निकल, जो कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिप्लोमा स्टूडेंट्स के लिए जो कि सिलेबस में दिया हुआ था उससे संबंधित थे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे राजस्थान जीके के 40 प्रश्नों के बारे में। शुरुआत करते हैं। सबसे पहला प्रश्न जो पूछा गया था, in which fort the Jaiban cannon is installed? किस दुर्ग में जयबाण तोप स्थापित है? दोस्तों इसका सही आंसर है जयगढ़। जयगढ़ दुर्ग है जयपुर जिले में, वहां जयबाण तोप स्थित है, एशिया की सबसे बड़ी तोप है। प्रश्न दो है, नक्की झील कहाँ पर है? Where is the Nakki lake situated? Udaipur, Mount Abu, Jodhpur, Ajmer. दोस्तों इसका सही आंसर है माउंट आबू, जो कि सिरोही जिलों जिले में पड़ता है माउंट आबू, वहां पर नक्की झील है, टॉड रॉक भी वहीं है। प्रश्न नंबर तीन है, in which ruler time did the art of meenakari in Jaipur come? Sawai Jai Singh, Mansingh first, Bharmal, Mirza Raja Jaisingh. Jaipur में मीनाकारी की कला किस शासक के समय में आई? तो दोस्तों इसका सही आंसर है मानसिंह प्रथम। मानसिंह प्रथम के शासनकाल में मीनाकारी की जो कला है लाहौर से लाई गई थी। राजा मानसिंह प्रथम जो हैं लाहौर से इस कला को आ, सोने पे जो कलाकारी का कार्य किया जाता है उसे मीनाकारी कहा जाता है। मानसिंह प्रथम लेकर आए थे लाहौर से। उसके बाद में चौथे प्रश्न की बात करते हैं, निम्न बोलियों में से कौन सी ढूंढाड़ी की उपबोली नहीं है? ढूंढाड़ी देखिए दोस्तों ये जयपुर क्षेत्र की बोली है और इसका जो सही आंसर है वो अहीरवाटी है। अहीरवाटी ढूंढाड़ी की उपबोली नहीं है, यह पूर्वी राजस्थान की बोली है। ये सारी की सारी पूर्वी राजस्थान की बोली है। तोरावाटी, नागरचोल, राजावाटी, अहीरवाटी, ये सारी पूर्वी राजस्थान की है, ढूंढाड़ी की उपबोली ये नहीं है। पांचवें प्रश्न की बात करते हैं, निम्न में से कौन सा एक चित्रकला का अंग नहीं है? कौन सा चित्रकला का, which of one of the following is not a part of folk paintings, folk paintings? फड़, बनी ठणी, सांझी, पथवारी। तो दोस्तों मैं बता दूं, फड़ जो चित्र होते हैं वो जैसे रामदेव जी की फड़, पाबू जी की फड़ कपड़े पर चित्रित किए जाते हैं। बनी ठणी किशन किशनगढ़ शैली का चित्र है, ठीक है। सांझी भी एक चित्र चित्रकला का ही अंग है, लेकिन जो पथवारी होता है वो चित्रकला का अंग नहीं होता है।
ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पथवारी। फिर हम प्रश्न नंबर छः की बात करते हैं। प्रश्न नंबर छः है, which place in Rajasthan is famous for the art of tie and dye. बांधों और रंगों के लिए, बांधों और रंगों के लिए कला के लिए राजस्थान में कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? तो दोस्तों सबसे बांधों और रंगों को कहते हैं बंधेज, और बंधेज के लिए जोधपुर राजस्थान में प्रसिद्ध है। जोधपुर में बंधेज की साड़ियाँ बहुत ज़्यादा मिलती हैं, मतलब वहाँ बांधोर। जबकि बाड़मेर की बात करें तो वहाँ पर अजरक प्रिंट और मलीर प्रिंट है। जयपुर की बात करें तो जयपुर में सांगानेरी प्रिंट और बगरू प्रिंट फेमस है। जबकि नाथद्वारा की बात करें तो वहाँ पर पिछवाइयाँ फेमस है। जो पिछवाइयाँ जो होते हैं कपड़े पर श्री कृष्ण के चित्र बनाए जाते हैं। फिर अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, बलवत विलास की रचना किसने की हुई? Is the author of Balwant Vilas. तो इसका सही आंसर होगा सूर्य सूर्यमल्ल मिश्रण। दोस्तों जेम्स टॉड की रचना है annals and annality of Rajasthan. Munot Nainsi की रचना ये नहीं है। दयालदास श्यामलदास ने अलग रचना की थी जो कि बीकानेर बीकानेर राठौड़ारी ख्यात, जबकि सूर्य मल मिश्रण की रचना है वो बलवत विलास है। इसका सही आंसर होगा सूर्यमल मिश्रण। आठवें प्रश्न की बात करें, राजस्थान विधानसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन बनी? Who became the first women speaker of Rajasthan Vidhan Sabha? तो इसका सही आंसर होगा सुमित्रा सिंह। सुमित्रा सिंह राजस्थान की प्रथम महिला अध्यक्ष बनी थी। नवे प्रश्न की बात करते हैं, who among the following become martyr at Dabi? निम्नलिखित में से कौन डाबी में शहीद हुआ? तो दोस्तों डाबी जो हत्याकांड था उसमें इसका जो सही आंसर होगा नानक भील और ये शहीद हुआ था। इसके लिए एक छोटी सी कहानी आती है कि इकराम हुसैन ने एक सभा में गोलियां चलाई थी। इकराम हुसैन एक वहाँ का सोल्जर था, सिपाही था, पुलिस अधीक्षक था, उसने गोलियां चलाई थी। इसमें नानक जी भील और उसके साथ में देवराज गुजर वो शहीद हो गए थे। जबकि नैनाम की बात करें तो नैनूराम बूंदी किसान आंदोलन से संबंधित है, रूपा जी और कृपा जी दोनों बेंगू किसान आंदोलन से संबंधित है, और कालीबाई जो है वो रास्तापाल से संबंधित है, भील कन्या थी कालीबाई। तो प्रश्न नंबर नौ का सही आंसर नानक भील होगा। फिर प्रश्न नंबर दस की बात करते हैं, as per Vikram Samvat calendar on which day Sheetla Ashtami is celebrated? कि किस विक्रम संवत पंचांग के अनुसार शीतला अष्टमी किस दिन मनाई जाती है? तो दोस्तों शीतला अष्टमी जो है चैत्र कृष्ण अष्टमी के दिन मनाई जाती है। और इसके बारे में और बता दूं, शीतला माता का मेला जो है चाकसू जयपुर में भरा भरता है प्रतिवर्ष चैत्र कृष्ण अष्टमी के त्योहार पर। फिर बात करते हैं ग्यारहवें प्रश्न की।
In which following pair is matched correctly, which of the following pair is matched correctly, निम्न में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित है? दोस्तों यहाँ दे रखा है कृषि जलवायु प्रदेश और जिले जो हैं, तो कृषि जलवायु प्रदेश वैसे तो कोपेन, ट्रिवार्था और थार्नवेट ने चार चार अलग अलग भागों में इस कृषि जलवायु प्रदेश को बांटा है, जिसमें उपाद्र, शुष्क, आद, उसके बाद में आ जाता है अपना अति आर्द्र क्षेत्र, जिसमें A W, B S S W, B S H W और सी डब्ल्यू जी, इस प्रकार से ये सुमेलित किए गए हैं। और इसमें जो सही आंसर होगा वो दौसा होगा। दौसा थर्ड ए जो कैटेगरी में आता है वो दौसा है, ठीक है ना, जो कि बी एस एस डब्ल्यू में आता है, मतलब हम कह सकते हैं आ, ये आ, इसका सही आंसर दौसा होगा। फिर प्रश्न नंबर बारह की बात करते हैं। राजस्थान राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडल का गठन किस प्रकार के प्रदूषण की रोकथाम व नियंत्रण के लिए हुआ था? तो दोस्तों इसका सही जो आंसर है वो होगा जल प्रदूषण के लिए। उन्नीस सौ चौहत्तर में एक कानून बनाया गया था, एक मंडल का गठन किया गया था जो कि जल प्रदूषण के लिए। पहले क्या होता था कि वो, वो उसके अंतर्गत कुओं में, तालाबों में, उसमें नलकूपों में लाल दवा का प्रयोग किया जाता था जल प्रदूषण की रोकथाम के लिए। फिर बात करते हैं अगले प्रश्न की। सेवण व लवण घास राजस्थान के किस जलवायु प्रदेश में उगती है? सेवण व लवण घास राजस्थान के किस प्रदेश में उगती है? तो दोस्तों जो सेवण और लवण घास है ये शुष्क में, मतलब जैसलमेर जो क्षेत्र है, जैसलमेर में लाठी सीरीज पट्टी है, वहां पर सेवण और लवण घास, उसके साथ में धामण घास भी उगती है, वो शुष्क क्षेत्र है। इसका सही आंसर होगा तेरहवें का शुष्क, डी। प्रश्न नंबर चौदह की बात करते हैं। प्रश्न नंबर चौदह में लिखा हुआ है, निम्न में से कौन सी परियोजना मध्य प्रदेश, राजस्थान एवं गुजरात राज्यों के मध्य एक संयुक्त उपक्रम है? दोस्तों इस क्वेश्चन को बड़े ध्यान से पढ़ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और टिपिकल भी है। टिपिकल इस प्रकार से है कि चंबल नदी परियोजना जो है, चंबल नदी परियोजना केवल राजस्थान और मध्य प्रदेश के बीच की है। माही बजाज सागर परियोजना है जो कि चूंकि माही नदी अमरोहा जिले की मेहन झील से, मतलब एमपी की मेहन झील से निकलती है, लेकिन एमपी में कोई बांध नहीं बनाया गया इसके ऊपर, जबकि गुजरात के अंदर कढ़ाना बांध बनाया गया माही नदी के ऊपर और राजस्थान के अंदर बांसवाड़ा जिले में माही बजाज सागर डैम है, तो ये भी नहीं है इसका आंसर। इंदिरा गांधी नहर परियोजना है, ये पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है, जिससे हम कह सकते हैं आ, ये आ, जो इसका सही आंसर होगा वो होगा नर्मदा नदी परियोजना। और नर्मदा नदी परियोजना से आपको याद रखना है सरदार सरोवर बांध है वो गुजरात के अंदर बना हुआ है और इसकी नर्मदा नहर निकाली गई है वो राजस्थान के अंदर सिंचाई की परियोजना है। सही आंसर इसका होगा चौदहवें प्रश्न का सी। फिर बात करते हैं पंद्रहवें प्रश्न की।
Generally duration of south west monsoon in Rajasthan, सामान्यतः राजस्थान में दक्षिण पश्चिमी मानसून की अवधि होती है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है जून से सितंबर माह, जो वर्षा का जो महीना होता है वो जून से सितंबर होता है, और सर्दी का जो मौसम होता है अक्टूबर से फरवरी होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा जून से सितंबर। प्रश्न नंबर सोलह की बात करते हैं कि निम्न में से कौन सा कथन राजस्थान में गिर गौवंश के बारे में असत्य है। जो गिर है, देखिए नौ प्रकार की गायें होती हैं, गौवंश नौ प्रकार का होता है, जिसमें मेवाती आती है, कांकरेज आती है, सांचोरी आती है, राठी आती है, मालवी आती है, ठीक, उसके बाद में आती है ये अपनी गिर गाय, उसके बाद में नागौरी गाय आ जाती है। तो इस प्रकार से नौ प्रकार की गाय गायों का वंश है। और गिर जो गोवंश है उसके बारे में क्या है कि कौन सा असत्य कथन है, गलत कथन कौन सा है। तो दोस्तों अजमेर में पाला जाता है, ये बिल्कुल सही है। और इसे रेंडिया के नाम से, देखो कई किताबों में रेंडिया भी लिखा हुआ है, कई किताबों में रेंडा लिखा हुआ है, ठीक है ना, तो ये भी कथन सही है। इसका उद्भव सौराष्ट्र गुजरात से है, ये भी इसका बिल्कुल सही है। लेकिन बैल को दौड़ खेल में उपयोग किया जाता है। देखो दोस्तों ये जो गिर गाय है ना, इसके बैल को नहीं लिया जाता दौड़ के लिए, वो कांकरेज गाय के बैल को यूज किया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, सोलहवें का सही आंसर होगा सी। फिर बात करते हैं सत्रहवें प्रश्न की, निम्नलिखित में से राजस्थानी बोलियों पर बोलियों में से किस पर गुजराती का मजबूत प्रभाव है? तो दोस्तों इसका प्रश्न, इस प्रश्न का सही आंसर होगा बागड़ी। बागड़ी जो भाषा है वो दक्षिण राजस्थान में बोली जाती है, बांसवाड़ा डूंगरपुर क्षेत्र में, और वो साबरकांठा बनासकांठा जिलों से, जो कि गुजरात के जिले हैं, संबंधित है, और वहाँ पर गुजराती का बहुत मजबूत प्रभाव है। जबकि ढूंढाड़ी है वो जयपुर और टोंक क्षेत्र में बोली जाती है, ब्रज भरतपुर क्षेत्र में बोली जाती है, मेवाती अलवर क्षेत्र में बोली जाती है। तो इस प्रकार से प्रश्न नंबर सत्रह का सही आंसर होगा बागड़ी, सी। नंबर अठारह की बात करते हैं, Who was the composer of Dhola Marura Doha? Dhola Marura Doha का रचनाकार कौन था? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है यह है कवि कल्लोल, ऑप्शन नंबर बी। जब अपन बीठू सूजा की बात करते हैं तो बीठू सूजा है राव जैतसी चंद नामक ग्रंथ के रचनाकार बीठू सूजा है, जबकि ढोला मारूरा दूहा इसका रचनाकार कल्लोल है। इसका आंसर हो जाएगा बी। प्रश्न नंबर उन्नीस की बात करते हैं, Badhar Bhoj is kept on which occasion? Badhar Bhoj किस अवसर पर रखा जाता है? ऑप्शन ए मृत्यु के समय, ऑप्शन बी उत्सवों के समय, ऑप्शन सी विवाह के समय, ऑप्शन डी जन्म के समय। तो दोस्तों इसका सही आंसर जो होगा विवाह के समय। मतलब जब बारात जाती है, और बारात पहले क्या होता था पहले के ज़माने में कि बारात वहाँ पर दो या तीन दिन रुकती थी, जिसको जनवासा कहा जाता था, और बारात रुकने के दूसरे दिन, शादी होने के दूसरे दिन जब उनको बारात को भोजन कराया जाता था, उसको बढ़ार का भोजन कहा जाता है। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा विवाह के समय। फिर प्रश्न नंबर बीस की बात करते हैं, राजस्थान में गवरी देवी किस विद्या के लिए जानी जाती है? Which style of song Gavri Devi is known as Rajasthan? तो दोस्तों इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा मांड गायिका, मांड गायन, मतलब गवरी देवी है वो मांड गायन से संबंधित थी। प्रश्न नंबर 21 की बात करते हैं। द टैगलाइन और motto of the transport department of Rajasthan is, Rajasthan के परिवहन विभाग का कि क्या है? यदि आपने लोगो देखा हो परिवहन विभाग की गाड़ियों का, तो वहाँ पर चरे वैती चरई वैती इस प्रकार से लोगो होता है, ठीक है ना। उसका मतलब होता है चलते रहिए चलते रहिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी। प्रश्न नंबर 22 की बात करते हैं। निम्न में से जवाई नदी किस नदी की सहायक नदी है? Jawai is the tributary of the which of the following rivers? Mahi, Banas, Luni, Sukdi. तो दोस्तों इस प्रश्न का सही आंसर होगा लूणी नदी। देखो लूणी एक अलग से बेसिन भी है और लूणी बेसिन की सहायक नदी सुकड़ी है, मतलब लूणी जो है वो आ, सुकड़ी जो है लूणी की सहायक नदी है और जवाई भी लूणी की सहायक नदी है, जबकि बनास बेसिन अलग है और माही बेसिन अलग है, ठीक है ना। फिर अपन प्रश्न नंबर तेईस की बात करते हैं। प्रश्न नंबर तेईस में लिखा हुआ है, राजस्थान के निम्न में से किस स्थान पर केंद्रीय भेड़ एवं ऊन शोध संस्थान अवस्थित है? Central sheep and wool research institute is located at which of the following places of Rajasthan? Sanganer, Jaipur, Pushkar, Ajmer, Pokhran, Jaisalmer, Avikanagar, Tonk. दोस्तों आपको ध्यान रखना है इस, इस क्वेश्चन का सही आंसर अविकानगर टोंक है, जिसमें भेड़ ऊन शोध संस्थान और बकरी के लिए भी, अगर बकरी का पूछा जाता केंद्रीय बकरी शोध संस्थान कहाँ पर है तो वो भी अविकानगर टोंक में ही है। लेकिन जबकि ऊन के लिए अगर हम कहें कि इसकी कार्यशाला कहाँ पर है तो वो जोधपुर का एक ऑप्शन होगा, तो वो आपको जोधपुर लगाना है उसमें। फिर अपन चौबीसवें प्रश्न की बात करते हैं। बीकानेरी नरमा एवं मालवी किसकी किस्में हैं? Bikaneri Narma and Malvi are varieties of. तो दोस्तों ये ध्यान रखना है, कपास जो है वो कपास की किस्में होती हैं, बीकानेरी नरमा और मालवी दोनों कपास की किस्में हैं, ठीक है। फिर पच्चीसवें प्रश्न की बात करते हैं। पच्चीसवें प्रश्न में लिखा हुआ है, राजस्थान के कुल भौतिक क्षेत्रफल का लगभग कितना प्रतिशत पश्चिमी मरुस्थल प्रदेश के तहत आता है? How much percentage of Rajasthan total geographic area is approximated under western desert region. दोस्तों इस क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, बहुत सारी एग्जाम्स में ये क्वेश्चन कंफ्यूजिंग टाइप होता है, कई जगह डिलीट भी हो जाता है, क्योंकि जब पिछले प्रीवियस ईयर्स के पेपर देखते हैं तो उनमें तो इसका राइट आंसर 61% है, लेकिन पटवारी आदि एग्जामों की जो प्रीवियस ईयर के पेपर देखते हैं उसमें इसका आंसर 63% है, जबकि पनोरमा जैसी बुक पढ़ते हैं तो उसमें इसका आंसर 67% दिया हुआ है, और जब अपन सिखवाल जैसी पुस्तकें पढ़ते हैं तो उसमें 69% दिया हुआ है। तो इस क्वेश्चन में सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन है, क्योंकि कई बच्चे हैं वो 61% करके आते हैं, कई है जो 63% करके आते हैं, कई 67% करके आते हैं, कई 69% करके आते हैं। तो मेन चांसेस इस प्रश्न के डिलीट होने के होते हैं।
पर इसका एक्चुअल में देखा जाए तो 67 परसेंट जो है राजस्थान का जो भाग है वो पश्चिमी मरुस्थल क्षेत्रफल, मरुस्थल प्रदेश के तहत आता है। तो इसका सही आंसर 67 परसेंट होगा, लेकिन 61 भी हो सकता है। ये क्वेश्चन कंफ्यूजेबल है, मतलब ये उसकी आंसर की पर डिपेंड करेगा। बात करते हैं छब्बीसवें नंबर क्वेश्चन की। किस वर्ष में सांवर झील के नमक पर ब्रिटिश एकाधिकार स्थापित हुआ था? तो सांवर झील का जो नमक पर ब्रिटिश एकाधिकार पूरा हुआ था वो 1817 एडी, मतलब 1817 ईस्वी में ये हो गया। इसका मतलब इसका सही आंसर हो गया 1817। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस सत्ताईस की बात करते हैं कि name of the ruler of Alwar state who conclude treaty with the British in 1803, कि ऐसा अलवर का कौन सा शासक था जिसने 1803 में अंग्रेजों के साथ संधि की थी? तो दोस्तों उस इस क्वेश्चन का सही आंसर है बख्तावर सिंह। बख्तावर सिंह पहला ऐसा शासक था जिसने 1803 में अंग्रेजों के साथ संधि की थी। चलते हैं प्रश्न नंबर 28 की ओर। प्रश्न नंबर 28 लिखा हुआ है, who is inaugurated the United United Rajasthan which came into begin being with merger of Mewar in Rajasthan Union. संयुक्त राजस्थान जो राजस्थान संघ में मेवाड़ के विलय में अस्तित्व में आया, उसका उद्घाटन किसने किया? दोस्तों सबसे पहले तो आपको राजस्थान के एकीकरण के सारे चरणों के बारे में ध्यान होना चाहिए कि संयुक्त राजस्थान कौन से चरण में ये अस्तित्व में आया। तो संयुक्त राजस्थान जो है वो तृतीय चरण में आया था, और तृतीय चरण में संयुक्त राजस्थान में किसको शामिल किया गया था? उदयपुर को शामिल किया गया था। जबकि प्रथम चरण में मत्स्य संघ था जिसका गाडगिल ने किया था, एनवी गाडगिल ने। और उसके बाद में राजस्थान संघ बना, जिसको पूर्वी राजस्थान संघ भी कहा जाता है, उसका भी एनवी गाडगिल ने ही उद्घाटन किया था। लेकिन जो तीसरा संघ था संयुक्त राजस्थान, जिसमें उदयपुर को शामिल किया गया था, उसका उद्घाटन जवाहरलाल नेहरू ने किया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू। फिर 29 नंबर की बात करते हैं, उनतीसवें क्वेश्चन की बात करते हैं, जयपुर शहर का वास्तुकार एवं नगर नियोजक कौन था? Who was the architect and town planner of Jaipur city? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है विद्याधर भट्टाचार्य, ये आपको ध्यान रखना है। प्रश्न नंबर तीस की बात करते हैं, Walra method which is cause of environmental degradation is a type of. Walra पद्धति जो कि पर्यावरणीय अवनयन का कारण है, का एक प्रकार है। दोस्तों वालरा पद्धति जो है कृषि का प्रकार होता है, जो कि स्थानांतरित कृषि होती है उसका प्रकार होता है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कृषि। प्रश्न नंबर इकतीस की बात करते हैं। प्रश्न नंबर इकतीस में लिखा हुआ है, निम्न में से कौन सी रेखा राजस्थान के दक्षिणी भाग से गुजरती है? दोस्तों दक्षिणी भाग से गुजरती है वो कर्क रेखा है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, जो कि बांसवाड़ा से, बांसवाड़ा के बीचों बीच से और डूंगरपुर के दक्षिणी भाग से गुजरती है, साढ़े तेईस डिग्री। क्वेश्चन नंबर, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कर्क रेखा। बत्तीसवें क्वेश्चन की बात करते हैं, राजस्थान में निम्न में से किस नदी पर बीसलपुर बांध अवस्थित है? दोस्तों बीसलपुर बांध टोडा राय सिंह जो कि टोंक का एक गांव है, वहां पर बीसलपुर बांध बनाया गया है जो कि बनास नदी पर स्थित है। बनास नदी पर बनाया गया है, जो कि जयपुर, अजमेर, टोंक, सवाई माधोपुर जिलों की पेयजल परियोजना है। इसके बाद में बात करते हैं प्रश्न नंबर तैंतीस की। प्रश्न नंबर तैंतीस में लिखा हुआ है the Jaipur metro rail system in India such system. कौन जयपुर मेट्रो रेल प्रणाली भारत की ऐसी कौन सी प्रणाली है? दोस्तों इस क्वेश्चन को, इस ये क्वेश्चन भी किस पर डिपेंड करेगा? R S R S M S S B की आंसर की पर डिपेंड करेगा, क्योंकि सबसे पहले जो मेट्रो रेल स्टार्ट हुई थी कोलकाता में उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। उसके बाद में आ, कोलकाता के बाद में आ, मुंबई मेट्रो रेल स्टार्ट हुई, उसके बाद में दिल्ली मेट्रो रेल स्टार्ट हुई, ठीक है, उसके बाद में बेंगलोर मेट्रो रेल स्टार्ट हुई, और उसके बाद में स्टार्ट हुई थी पांचवें में जयपुर मेट्रो रेल। लेकिन चूंकि इसने डीएमआरसी ने इसको गुड़गांव, इस प्रोजेक्ट को हुडा सिटी सेंटर गुड़गांव तक बढ़ा दिया था, तो उसको गुड़गांव हरियाणा सरकार ने रैपिड मेट्रो नाम से अलग नाम दे दिया, जबकि है डीएमआरसी की दिल्ली मेट्रो की परियोजना, कोई अलग से मेट्रो नहीं है। अगर इस गुड़गांव मेट्रो को अलग अलग से मानते हैं तो छठा इसका आंसर होगा, और अगर गुड़गांव को नहीं मानते हैं तो इसका आंसर पांचवा होगा। मतलब इस ये क्वेश्चन डिपेंड करेगा Rsmssb की आंसर की पर। फिर बात करते हैं Indira lift irrigation project is located in India which district of Rajasthan. Indira lift सिंचाई परियोजना राजस्थान के किस जिले में स्थित है? दोस्तों इंदिरा लिफ्ट सिंचाई परियोजना है सवाई माधोपुर जिले में स्थित है। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ए, सवाई माधोपुर। क्वेश्चन नंबर पैंतीस की बात करते हैं। Alluvial soil soils of recent origins are not found in at, नए मूल की जलोढ़ मृदा नहीं पाई जाती है। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर, चूंकि इस क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है नए मूल की जलोढ़ मृदा में, तो तो इसमें जयपुर जो संभाग है उसमें ये क्वेश्चन इसका आंसर हो सकता है, इसमें कंफ्यूजन है इस क्वेश्चन में, ये डिपेंड करेगा Rsmssb की आंसर की पर। फिर क्वेश्चन नंबर छत्तीस की बात करते हैं, मैच द फॉलोइंग. देखिए निम्न को सुमेल निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। परियोजनाएं दे रखी हैं और नहर दे रखी हैं। अब देखिए जब नहर की बात करते हैं तो भाखड़ा नागल परियोजना जो है वो किससे संबंधित है? बिष्ट दोआब से। और चंबल परियोजना जो है वो दीगोद से संबंधित है, ठीक है। दीगोद कहाँ पर है? दीगोद कोटा में है। कोटा का ही एक आ, हम कह सकते हैं टाउन है जहाँ से चंबल जिसके जहाँ से चंबल नदी की नहर निकाली गई है। ब्यास परियोजना है वो ब्यास सतलज लिंक से है, जबकि इंदिरा गांधी परियोजना है वो जयनारायण व्यास नहर से संबंधित है।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा मिलान करने पर option number D. Question number सैंतीस की बात करते हैं, Abhaneri step well is located in in which of following districts. Abhaneri बावड़ी की अवस्थिति निम्न में से किस जिले में है? तो दोस्तों आभानेरी दौसा जिले में स्थित है और दौसा में भी बांदीकुई तहसील है, वहाँ पर आभानेरी पड़ता है और जो कि जहाँ पर हर्षद माता का मंदिर भी बना हुआ है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दौसा। फिर प्रश्न नंबर अड़तीस की बात करते हैं, मरु विकास बोर्ड की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो दोस्तों ध्यान रखेंगे उन्नीस सौ अड़सठ में मरु विकास बोर्ड की स्थापना हुई थी। प्रश्न नंबर उनतालीस की बात करते हैं, बीकानेर का पहला कौन सा राजा था जिसने अकबर की अधीनता स्वीकार की थी? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर राय सिंह है, क्योंकि राय सिंह ने बीका अकबर की अधीनता स्वीकार की थी, जिसके फलस्वरूप उसको सात हजार मोहरों के साथ मनसबदार की उपाधि मिल गई थी अकबर के द्वारा। फिर क्वेश्चन नंबर चालीस की बात करते हैं, जो कि अंतिम क्वेश्चन है और बहुत ही सिंपल है, हर्षद माता मंदिर एवं चांद बावड़ी किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों जो अभी हमने सैंतीसवां क्वेश्चन देखा आभानेरी बावड़ी, आभानेरी बावड़ी को ही चांद बावड़ी कहा जाता है और हर्षद माता का मंदिर भी इसी बावड़ी के पास स्थित है, इसी बावड़ी में स्थित है, जिसका सही आंसर है दौसा। तो दोस्तों इस प्रकार से चालीस क्वेश्चन थे। आई होप आपने इसी प्रकार से क्वेश्चंस किए होंगे और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।